Hi welcome to Code for Interview welcome to this video in the JavaScript project series और हम यहाँ पे बनाने वाले हैं GitHub profiles project. एक JavaScript की हेल्प से मिनी Project है with the help of HTML, CSS and JavaScript तो ऑफकोर्स है ही और हम यहाँ पे जो GitHub की प्रोफाइल्स हैं उनको फेच करेंगे। सबसे पहले तो Project दिखाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो please hit the subscribe button. आप बाकी projects चेकआउट कर सकते हो JavaScript project series में। अगर आप एक beginner हो फ्रंट एंड में तो HTML, CSS, JavaScript से आपको शुरुआत करनी चाहिए। सब पहले ये करो, उसके बाद React में मूव करो। तो ये कुछ Videos हैं जो आपको हेल्प करेंगी React तक पहुंचने के लिए। React है, एंगुलर है, व्यू है, नेक्स्ट है, वो सब का रास्ता यहीं से होकर निकलता है। तो अगर मैं आपको Project दिखाऊँ, GitHub profiles यहाँ पे Project है। आप यहाँ पे देखो ये मेरी GitHub profile है जहाँ पे इसने मेरा नाम फेच किया हुआ है, डीपी फेच करिए, जो बायो है मेरी GitHub पे उसको फेच किया, followers, फॉलोइंग और नंबर ऑफ रेपोज, और ये मेरी यहाँ पे सभी रेपोज हैं। तो अगर मैं आपको यहाँ पे GitHub दिखाऊँ अपना तो आप यहाँ पे देखो वही डीपी लगी हुई है, वही नाम है, वही यहाँ पे बायो है, followers फॉलोइंग सेम है और यहाँ पे 27 रेपोज हैं जो मेरी यहाँ पे रेपो लिस्टेड है। और आप यहाँ पे देखो इसने वही सब यहाँ पे फेच किया हुआ है। आप एक GitHub यूजर को सर्च भी कर सकते हो। सपोज कोई एक GitHub user में यहाँ पे निकालूँ, फॉलोअर्स में से देख लेते हैं। यहाँ पे सपोज अंजन के नाइन ये निकालता हूँ मैं यहाँ से, तो आप यहाँ पे देखोगे अंजन के एंड नाइन और यहाँ पे मैंने एंटर मारा तो आप यहाँ पे देखो अंजन के नाइन की जो प्रोफाइल है वो यहाँ पर निकल के आ गई है। फॉलोअर्स आ गए, फॉलोइंग आ गए, रेपोज आ गई और यहाँ पे बायो जो इन्होंने लिखी हुई है वो सब यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद अगर आप यहाँ पे कुछ और देखोगे तो यहाँ से सब निकल जाएगा। हेमंत हाइफन डेवलप है, डेवलप, हेमंत हाइफन और डेवलप, और आप यहाँ पे देखो हेमंत कुमार और followers, फॉलोइंग और नंबर ऑफ रेपोज यहाँ पे टू है और डीपी भी आ गई जो कि यहाँ पे बिल्कुल सेम लगी हुई है। ठीक है, तो इस तरह से आप यहाँ पे निकाल सकते हो। सपोज ये निकालते हैं भवानी सिंह, और यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट किया, सर्च किया, आप यहाँ पे देखो भवानी सिंह की यहाँ पे प्रोफाइल निकल के आ चुकी है। तो ये एक स्मॉल स्केल Project है, एक मिनी Project है। फिर जब हम GitHub का क्लोन बनाएंगे React JS और मोस्ट प्रोबेबली Next JS में, तो इसको बड़े स्केल पे करेंगे, लेकिन अभी के लिए for beginners HTML, CSS and JavaScript की हेल्प से हम यहाँ पे ये वाला Project बनाने वाले हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो please hit the subscribe button. Start करते हैं। आपको किसी भी अपने एक फेवरेट फोल्डर में जाना है। मैं यहाँ पर आया हूँ, यहाँ पर आपको एक फोल्डर क्रिएट करना है। यहाँ पर मैंने सपोज एक फोल्डर क्रिएट किया GitHub हाइफन प्रोफाइल्स के नाम से। उसके बाद आपको कोई भी एक एडिटर डाउनलोड करना है। अगर आपके पास नोटपैड है आप नोटपैड भी यूज यूज कर, कर सकते हो। आप सबलाइम टेक्स्ट है आपके पास वो भी यूज कर सकते हो, या फिर एक बहुत अच्छा एडिटर है विजुअल स्टूडियो कोड, ये वो एडिटर है, आप इसका भी यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो अगर आपके पास विजुअल स्टूडियो कोड है, उसको डाउनलोडेड है आपके पास, तो आपको यहाँ पे ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे सीएमडी लिखना है। जैसे आप यहाँ पे सीएमडी लिख के एंटर मारोगे ये आपका इसी लोकेशन पे सीएमडी खोल देगा। इसके बाद अगर आपके पास वीएस कोड डाउनलोडेड है तो आपको यहाँ पे लिखना है कोड स्पेस डॉट। जैसे आप यहाँ पे कोड स्पेस डॉट लिखोगे ये आपका इसी फोल्डर के अंदर, आप यहाँ पे देखो इसने मेरा इसी फोल्डर के अंदर GitHub profiles के अंदर वीएस कोड खोल दिया। इसको फुल स्क्रीन कर लेते हैं, इसको क्लोज करते हैं। आपको यहाँ पे एम्प्टी स्पेस पे क्लिक करना है, फिर इस पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मार्कअप फाइल बनानी है जो कि होगी यहाँ पे इंडेक्स डॉट HTML।
इंडेक्स और HTML हमारे यहाँ पे HTML की फाइल हमने यहाँ पे बनाई है। थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, थोड़ा क्लियर दिखेगा आपको। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले अपना मार्कअप लिखते हैं। मार्कअप लिखने के लिए आपको यहाँ पे डॉक टाइप डालना पड़ता है। डॉक टाइप हमारा यहाँ पे HTML है। फिर जो स्केलेटन कोड होता है, मतलब एक HTML में जो हम जनरली लिखते हैं, पहले हमारा हेड टैग होता है, फिर हमारा यहाँ पे उसके जस्ट नीचे हमारा यहाँ पे बॉडी टैग होता है। तो ये दोनों टैग्स हमने यहाँ पे डाले हैं। अगर आप यहाँ पे वापस जाके देखोगे तो आपके पास यहाँ पे एक फाइल क्रिएट हुई हुई मिलेगी आपको, जो कि होगी यहाँ पे इंडेक्स डॉट HTML। ठीक है, इस पे आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे देखो ये आपका जो भी आपका डिफॉल्ट ब्राउजर यहाँ पे सेट होगा वहाँ पे खुल जाएगा। और यहाँ पे इंडेक्स डॉट HTML लिखा हुआ है, ये पेज का टाइटल होता है। इस टाइटल को हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। हेड सेक्शन के अंदर हमारे पास यहाँ पे एक टैग चलता है, ठीक है, जो कि होता है टाइटल टैग। तो यहाँ पे सपोज मैं डाल रहा हूँ गिटहब प्रोफाइल्स, ठीक है, गिटहब प्रोफाइल्स मैंने यहाँ पे डा, डा, डाला। आप यहाँ पे आके वापस आके रिफ्रेश करके देखोगे ये आपका चेंज हो जाएगा टू गिटहब प्रोफाइल्स। नाइस। और वापस आते हैं, इसके बाद कुछ मेटा टैग चलते हैं। जैसे आपने अगर देखो किसी भी एक वेबसाइट को अगर आप फ़ोन में खोलते हो और आप उसको जूम करते हो, जो फिंगर्स के साथ हम जूम करते हैं, अगर आप उसको वैसे जूम करोगे तो वो जूम हो जाता है। उस चीज वो अच्छी डेवलपमेंट नहीं है, उसको हमें रोकना पड़ता है। तो हमारे पास यहाँ पर एक चीज़ चलती है जो कि होता है व्यू पोर्ट। व्यू पोर्ट में हम जो उसकी विथ रखेंगे उसको इनिशियल विथ वन रखेंगे। जैसे कंटेंट के अंदर हम बेसिकली वो डालते हैं और यहाँ पे हम विथ डालते हैं उसकी डिवाइस की जो विथ है, मतलब अगर आप उसको फ़ोन पे खोल रहे हो तो फ़ोन की विथ के हिसाब से वो वहाँ पे एडजस्ट होनी चाहिए। और एक जूम होता है कि आपको उसको जूम दिखाना है या नहीं दिखाना, तो इनिशियल स्केल कहते हैं उसको। उसको हम यहाँ पे 1.0 रख रख रहे हैं। 1.0 क्या क्या करते हैं, 1.0 वहाँ पे उसको इनिशियल जूम रखेगा, मतलब जूम्ड आउट भी नहीं होगा ना जूम इन होगी, वो 100% जो होता है ना, जैसे अगर मैं आपको यहाँ पे ब्राउजर पे दिखाऊँ तो ये मेरा यहाँ पे जूम इन हो रहा है, आप यहाँ पे देखो 175% है, लेकिन 100% नॉर्मल है। तो 1.0 वो 100% होता है। मेटा का क्लोजिंग नहीं होता तो इसको सेल्फ क्लोज करना होता है हमें। एक चीज़ यहाँ पे और चलती है, आप यहाँ पे लैंग्वेज मेंशन कर सकते हो। लैंग्वेज आप यहाँ पर भी मेंशन करते कर सकते हो HTML के साथ। HTML के साथ हमारे पास यहाँ पे एक लैंग्वेज का वो चलता है जो मैं यहाँ पे ई एन डाल रहा हूँ। एक और होता है मेटा कैरसेट होता है वो, ठीक है। तो यहाँ पे सपोज कैरसेट डाल रहा हूँ मैं, जो कि है आपका U T F hyphen eight. बहुत जगह आपने देखा होगा U T F hyphen eight हम यहाँ पे यूज़ करते हैं, एंड यहाँ पर मैंने इसको मेटा टैग को क्लोज कर दिया। तो अपना जो HTML है, ठीक है, जो अपना यहाँ पे मार्कअप है वो डाल लेते हैं। मार्कअप में अगर आप यहाँ पे देखो क्या क्या है, मेरे पास यहाँ पे एक फॉर्म है, फॉर्म के अंदर मेरे पास यहाँ पे एक इनपुट फील्ड है, इनपुट फील्ड के अंदर मेरे पास यहाँ पे यूजर इन्फॉर्मेशन है। रिफ्रेश कर लेते हैं। मेरे पास यहाँ पे एक इनपुट फील्ड है और नीचे मेरे पास यहाँ पे कोई एक बॉक्स लगा हुआ है, यहाँ पे उसके अंदर यूजर इन्फॉर्मेशन है, बट ऊपर मेरे पास यहाँ पे इनपुट फील्ड है। तो इसको बना लेते हैं। उस पर आने से पहले जो बाकी चीज़ें मेरी यहाँ पे खुली हुई हैं, जो एक्स्ट्रा है, उनको मैं यहाँ पे क्लोज कर रहा हूँ और इसको भी यहाँ पे कर देते हैं क्लोज। नाइस। तो सबसे पहले यहाँ पे फॉर्म लिखते हैं, ठीक है, क्योंकि जो आपका इनपुट टैग है वो एक फॉर्म टैग है, तो हमें सबसे पहले उसको यहाँ पे फॉर्म में रैप करना पड़ेगा। उसके बाद जो जहाँ पर हम इनपुट कर रहे हैं, जहाँ पे कोई भी हम टेक्स्ट लिखते हैं, वो एक इनपुट टैग कहलाता है। उसका टाइप होता है, टाइप में काफ़ी कुछ मेंशन होता है। अगर वो एक ईमेल फील्ड है तो हम यहाँ पे ईमेल लिखते हैं, अगर वो एक फ़ोन फील्ड है तो हम यहाँ पे फ़ोन लिखते हैं, पासवर्ड फील्ड है पासवर्ड लिख, लिखते हैं, अगर वो एक टेक्स्ट फील्ड है टेक्स्ट लिखते हैं, अगर वहाँ पे एक रेडियो बटन बनाना है तो यहाँ पे रेडियो आता है, अगर वो एक चेक बॉक्स है तो उस केस में हम यहाँ पे चेक बॉक्स लिखते हैं। तो काफ़ी चीज़ें हमें यहाँ पे सिंपल एक टेक्स्ट फील्ड चाहिए तो टेक्स्ट फील्ड लगा के यहाँ पे इसको सेल्फ क्लोजिंग टैग के साथ क्लोज कर देंगे। वापस आके अगर मैं आपको यहाँ पे चला के दिखाऊँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आपको यहाँ पे एक ये मिलेगा जो कि एक इनपुट फील्ड है जहाँ पर आप कुछ भी यहाँ पे एंट्री कर सकते हो। बस इतना आसान है। अब यहाँ पर अब हमें क्या काम करना है, सबसे पहले तो इसको नेक्स्ट लाइन में ब्रेक कर लेते हैं। यहाँ पर अब मेरे को इसमें थोड़ी सी CSS ऐड करनी है। अभी तो ये हमने मार्कअप लिखा है, मार्कअप में अब हमें यहाँ पे स्टाइलिंग डालनी है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे एम्प्टी स्पेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है इस पे यहाँ पे क्लिक करना है। हम यहाँ पे एक CSS की क्लास बनाने वाले हैं जो कि होगी स्टाइल डॉट CSS के नाम से। HTML में जो यहाँ पे मार्कअप लिखा हुआ है उस पर हम यहाँ पे CSS लगाने वाले हैं इस वाली फाइल के थ्रू। तो इस वाली फाइल को सबसे पहले तो आपको यहाँ से कनेक्ट करना पड़ेगा इसके साथ। तो इसके लिए हम यहाँ पे टैग होता है जो कि होता है लिंक टैग, उसका हम यहाँ पे यूज करेंगे link related is equals to style sheet, क्योंकि वो एक स्टाइल शीट है, ठीक है। और उसके बाद एच आर ई एफ करके आप यहाँ पे जो आपकी फाइल का नाम है स्टाइल डॉट CSS वो हम यहाँ पे डालेंगे और सेल्फ क्लोजिंग टैग के साथ मैं यहाँ पे लिंक टैग को क्लोज कर रहा हूँ। तो अब अगर आप यहाँ पे एक चीज देखो ना, CSS डालने से पहले मैं आपको अगर यहाँ पे जूम कर, करके दिखाऊँ तो ये यहाँ पे जो आपकी इनपुट फील्ड है, ये, ये जो आपके यहाँ पे इनपुट फील्ड है ये यहाँ से स्टार्ट हो रही है, ऊपर और साइड में यहाँ पे हल्का सा गैप है। ये होता है अगर आप यहाँ पे कोई भी एक HTML का जब टैग हम यूज़ करते हैं तो थोड़ी बहुत मार्जिन पैडिंग वो उठाता है। तो उसके लिए हम यहाँ पे काम करते कर सकते हैं, स्टार लगा के आपको यहाँ पे जो मार्जिन पैडिंग है उसको यहाँ पे आपको जीरो करना होता है। स्टार मतलब सभी जो जितने भी टैग्स हैं उन सब पे जाके अप्लाई होगा और इनिशियली मार्जिन जीरो और यहाँ पे आपको कर देना है पैडिंग जीरो। वापस आके रिफ्रेश करके दिखाऊंगा तो अब ये बिल्कुल यहाँ पे टॉप लेफ्ट से स्टार्ट होगा। तो नाइस, थोड़ा सा इसको वापस ले आते हैं, बहुत बढ़िया। इसके बाद एक चीज़ और, और, और चल, चलती है, मार्जिन पैडिंग को फॉर्मल रखने के लिए बॉक्स साइजिंग चलता है जो हम यहाँ पे दे रहे हैं बॉर्डर बॉक्स। और नाइस। इसके बाद अब मेरे को यहाँ पे जो आपका पूरा बैकग्राउंड कलर है उसको यहाँ पे चेंज करना है। पूरा बैकग्राउंड आपका कहाँ पे है, अगर आप यहाँ पे देखो ये जो आपका फॉर्म टैग है और बाकी जितने भी टैग्स हैं वो सब आपके यहाँ पे बॉडी के अंदर है। तो सीधा बॉडी के अंदर यहाँ पर हम स्टाइलिंग डाल सकते हैं। तो बॉडी के अंदर मैं यहाँ पे सीधी स्टाइलिंग डाल रहा हूँ, बैकग्राउंड कलर डाल रहा हूँ सबसे पहले तो, ठीक है। बैकग्राउंड का अगर मेरे को यहाँ पे कलर चेंज करना है तो उसके लिए यहाँ पे बैकग्राउंड कलर है। बैकग्राउंड कलर मेरे को यहाँ पे चाहिए ब्राउन, ब्लू की एक शेड चाहिए, तो वो आएगी आपकी two A two A seven two से। ब्लू की एक शेड है। वापस आके अगर आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो ये बिल्कुल यहाँ पे परफेक्ट चल रहा है। ये जो यहाँ पे मिनिमम हाइट चाहिए मेरे को जो कि फुल स्क्रीन होनी चाहिए, तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे एक टैग चलता है जो कि मिनिमम हाइट है। हंड्रेड परसेंट यहाँ पे काम नहीं करेगा, आपको यहाँ पे मिनिमम हाइट जो है वो आपको देनी पड़ेगी 100 वी एच वी एच होता है व्यू पोर्ट हाइट। परसेंटेज की जो हाइट होती है वो उस पर वर्क करती है कितना आपका वो है, आ, क्या बोलते हैं, कहाँ तक आपके एलिमेंट्स जा चुके हैं वहाँ तक वो हाइट पिक करता है। वी एच व्यू पोर्ट हाइट है, ये फुल स्क्रीन उठाएगा। इसके बाद यहाँ पर अब मेरे को ये जो इनपुट फील्ड है इसको सेंटर अलाइन करना है। सेंटर अलाइन करने के लिए हम, हम यहाँ पे यूज, यूज करते हैं align item center, text align center और क्या क्या होता है जस्टिफाई कंटेंट सेंटर, बट ये वर्क नहीं करेगा ये, क्योंकि ये सब जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो डिस्प्ले फ्लेक्स की प्रॉपर्टी है। तो जब तक आप डिस्प्ले फ्लेक्स नहीं डालोगे ये वर्क नहीं करेगा। अब मैं आपको यहाँ पे चला के दिखाता हूँ, तो ये बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। अब मेरे को इस पे CSS डालनी है जो आपका ये इनपुट टैग है। तो इस पे CSS डालने के लिए आपको यहाँ पे नीचे आना है और जो इनपुट टैग है सीधा उसी को कैटर करते हैं। मैं यहाँ पे HTML टैग्स का यूज, यूज कर रहा हूँ, तो आपको यहाँ पे कोई हैश या डॉट लगाने की जरूरत नहीं है, सीधा HTML टैग आप डायरेक्टली लिख के यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले तो बैकग्राउंड कलर जो है यहाँ पे जो इनपुट टैग का भी व्हाइट यहाँ पे बैकग्राउंड कलर है, इसको मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ। एक शेड है, ठीक है, जो आएगी आपकी four C two eight eight five से। ये शेड का मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। आ, थोड़ा सा यहाँ पे आ, जो क्या बोलते हैं इसके जो हाइट और विथ है वो, वो मैं यहाँ पे बढ़ा रहा हूँ। तो विथ सपोज यहाँ पे ले लेते हैं 500 पिक्सल्स, ठीक है, रिफ्रेश किया 500 पिक्सल यहाँ पे आ गया। 500 तो काफ़ी ज़्यादा हो गया, 400 ले लेते हैं, तो 400 या इनफ है, ठीक है। एक मेरे को यहाँ पे हाइट देनी है इसकी, आप हाइट दे सकते हो या फिर हाइट की जगह पैडिंग भी डाल सकते हो, पैडिंग भी हाइट का ही काम करती है। तो आप यहाँ पे देखो ये यहाँ पर आ चुका है। कुछ भी अगर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ काफ़ी छोटा लिखा जा रहा है, तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे फ़ॉन्ट साइज जो है उसको मेरे को यहाँ पे इंक्रीज करना पड़ेगा। तो font size by default 12 pixel होता है, इसको मैं बढ़ा के कर रहा हूँ यहाँ पे 16 पिक्सल। रिफ्रेश किया तो अब काफ़ी बेटर है। इसके बाद ये जो बॉर्डर यहाँ पे पिक कर रहा है, इस बॉर्डर को मेरे को यहाँ पे नन करना है, तो बॉर्डर को मैं यहाँ पे कर रहा हूँ नन, ठीक है। रिफ्रेश किया, बॉर्डर यहाँ से जा चुका है। इसका जो बॉर्डर है उसको मेरे को यहाँ पे घुमाना है, तो उसको घुमाने के लिए आप यहाँ पे डाल सकते हो बॉर्डर रेडियस, जो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ सपोज 10 पिक्सल। तो ये जो बॉर्डर है ये यहाँ से घूम जाएगा। कुछ भी अगर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ तो वो ब्लैक कलर में लिखा जा रहा है। इसको मेरे को चेंज करना है, इसको मेरे को व्हाइट कलर करना है, तो व्हाइट कलर आता है आपका ट्रिपल एफ से। ट्रिपल एफ मैंने यहाँ पे डाला, तो अब अगर मैं यहाँ पे कुछ भी लिखूंगा तो ये व्हाइट कलर में आएगा। तो अब अगर आप यहाँ पे देखो एक चीज़ और है, यहाँ पे मेरे को कुछ चीज़ें ऐड करनी है। जैसे अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो रिफ्रेश करने के बाद ऑटो फोकस करके कर्सर मेरा यहाँ पर आ, आना चाहिए। तो इसके लिए हमारे पास यहाँ पे एक एट्रीब्यूट होता है जो कि होता है ऑटो फोकस। ऑटो फोकस मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ एक। अब अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ ना, मैं यहाँ पे लगातार रिफ्रेश कर रहा हूँ, आप देखो यहाँ पे, और जो फोकस है मेरा वो यहीं पर ही है इनपुट फील्ड पर। नाइस। इसके बाद मेरे को यहाँ पे अब एक काम और करना है। आपने अगर देखा हो, अगर आप कोई भी एक फॉर्म भर के उसको सबमिट करते हो तो नेक्स्ट टाइम अगर आप यहाँ पे सेम फील्ड डालते हो उस फॉर्म के अंदर, तो ये आपको सजेशन देने स्टार्ट कर देता है। वो सजेशन मेरे को नहीं चाहिए, वो आप बंद कर सकते हो ऑटो कंप्लीट ऑफ के साथ। एक मेरे को यहाँ पे प्लेस होल्डर चाहिए, तो प्लेस होल्डर क्या होता है, प्लेस होल्डर हिंट्स हो, होते हैं। अगर आपको यहाँ पे कुछ भी इनपुट फील्ड में दिखाना है, एक हिंट देना है यूजर को कि आप यहाँ पे क्या फिल कर सकते हो, तो वो प्लेस होल्डर से आता है। तो मैंने यहाँ पर लिखा search, search a GitHub user here, ठीक है, नाइस। चला के अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ search a GitHub user here, ये जो आपका यहाँ पे गिटहब यूजर यहाँ पे लिखा हुआ है, इसका जो मेरे को CSS है, ठीक है, मतलब इसका जो मेरे को कलर है उसको मेरे को यहाँ पे चेंज करना है, इसको थोड़ा सा डार्क करना है कलर को। तो ये सूडो क्लास हो, हो, होती है, आप यहाँ पे इसको हैंडल कर सकते हो। इनपुट के ऊपर सूडो क्लास जो आएगी वो आपके यहाँ पे प्ले, प्लेस होल्डर के साथ आएगी। इसका मेरे को यहाँ पे कलर चेंज करना है। हैश ट्रिपल भी एक कलर है, बहुत अच्छा फेमस कलर है, इसका मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। ये आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब आप अगर आप यहाँ पे देखो जैसे ये फोकस में है ना, तो ये यहाँ पे बॉर्डर उठा, उठा रहा है। फोकस पे जब भी होता है वो बॉर्डर नहीं होता, ठीक है। कॉलन लगा के अगर आप यहाँ पे फोकस पे इसको चेंज करोगे तो ये आउटलाइन होती है। तो आउटलाइन को आपको कुछ नहीं करना, बस इसको यहाँ पे नन करना है। रिफ्रेश करता हूँ तो आप यहाँ पे देखो आउटलाइन यहाँ से जा चुकी है। तो नाइस, इतना सा काम था यहाँ पे CSS में अभी के लिए फिलहाल। वापस आते हैं इंडेक्स डॉट HTML में, और ये हमारे पास यहाँ पे इसको थोड़ा सा इधर ले लेते हैं, थोड़ा ये ज़्यादा ज़्यादा दिखेगा। अब मेरे को यहाँ पे क्या काम करना है, HTML और CSS का अभी के लिए काम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब मेरे को यहाँ पे JavaScript को ऐड करना है, क्योंकि अब मेरे को यहाँ पे गिटहब यूजर को सर्च करना है। सर्च करने के लिए मैं यहाँ पे कुछ भी लिख रहा हूँ। अगर मैंने यहाँ पे सपोज Code for Interview लिखा, तो ये जो वैल्यू यहाँ पे इनपुट हुई है, इस वैल्यू को मेरे को निकालना है। इस वैल्यू को निकालने के लिए हमें यहाँ पे जरूरत पड़ेगी JavaScript की। तो यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना है एम्प्टी स्पेस पे, उसके बाद यहाँ पे वापस इस आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डालना है app dot J S. App dot J S जैसे आप यहाँ पे लिखोगे JavaScript फाइल है यहाँ आपकी डॉट जे एस एक्सटेंशन के साथ, इस फाइल को आपको यहाँ पे लिंक करना पड़ेगा क्योंकि इनपुट टैग आपका यहाँ पे लिखा हुआ है। लिंक करने के लिए आप यहाँ पे यूज, यूज कर सकते हो स्क्रिप्ट टैग का। तो स्क्रिप्ट एस आर सी करके जो आपकी फाइल है ऐप डॉट जे एस उसको आप यहाँ पे लिंक कर सकते हो। तो ये मैंने यहाँ पे जो आपकी ऐप डॉट जे एस फाइल है उसको यहाँ पे मैंने लिंक कर, कर दिया। इसको आप टेस्ट भी कर सकते हो। सपोज मैं यहाँ पे डालूँ कंसोल डॉट लॉग और मैंने यहाँ पे लिखा code for interview. Console dot log क्या होता है, ये एक्चुअल में लॉग्स होते हैं जो आपके कंसोल पे प्रिंट होते हैं। कंसोल कौन सा है, ब्राउजर का कंसोल हो। कंट्रोल शिफ्ट आई आपको दबाना है अगर आप विंडोज पर हो। मैक के लिए शायद कमांड शिफ्ट आई है, ठीक है। और आप यहाँ से भी खोल सकते हो, इसको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ से काफ़ी टाइम हो गया मेरे को खोले, तो यहाँ पे ऑप्शन होता है, मेरे को देखना पड़ेगा। <laughs> काफ़ी टाइम से वही यूज़ कर रहा हूँ मैं। आ, ये रहा डेव टूल्स, ठीक है। मोर टूल्स में आपको मिल जाएंगे developer tools. Control shift I shortcut he use कर रहा हूँ यहाँ से, यहाँ से तो कभी खोला ही नहीं मैंने, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो जो Code for Interview है वो यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए। रिफ्रेश करता हूँ मैं, आप यहाँ पे देखो Code for Interview यहाँ पे प्रिंट हुआ है। तो JavaScript फाइल के अंदर आप यहाँ पे जो कुछ भी लिखोगे कंसोल के अंदर वो आपका यहाँ पे प्रिंट होता है। तो अगर आपका ये यहाँ पर आया है इसका मतलब ये है कि आपकी JavaScript फाइल सक्सेसफुली यहाँ पे लिंक हो चुकी है। एक, एक चीज़ आपने यहाँ पे और देखी होगी, अगर आपने JavaScript में पहले काम किया है, मतलब JavaScript फाइल्स को आपने पहले अगर लिंक किया है, तो जा कुछ बंदे क्या, क्या करते हैं, स्क्रिप्ट टैग को यहाँ पे नहीं लिखते, बॉडी के बाद लिखते हैं। ऐसा क्यों करते हैं?
देखो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि JavaScript की जो फाइल होती है ना, जो भी आपका JavaScript का कोड होता है वो आपका इनपुट फील्ड पे डिपेंडेंट होता है। इनपुट फील्ड बोल रहा हूँ, वो आपका HTML के जो ये एट्रीब्यूट्स हैं, जो टैग्स हैं, इन पे डिपेंडेंट होता है। अगर मेरे को इनपुट फील्ड में से कोई भी वैल्यू निकालनी है जो यूजर ने फिल करी है, तो मेरा जो JavaScript का कोड है वो यहाँ पे इनपुट फील्ड पे डिपेंडेंट है। तो मैं चाहता हूँ कि पहले मेरी जो इनपुट फील्ड है वो डॉम में लोड हो जाए, उसके बाद मेरा JavaScript लोड हो। अगर मेरा JavaScript पहले लोड हो गया, HTML बाद में लोड हो रहा है, तो JavaScript एरर दे, दे, दे देगा कि जो इनपुट फील्ड की आप बात कर रहे हो वो तो एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो इस वजह से बहुत बार क्या होता है, स्क्रिप्ट टैग को हम यहाँ पे नहीं डालते, हम बॉडी टैग के बाद डालते हैं, ये इंश्योर करते हुए कि पहले जो बॉडी टैग है उसके अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सब डॉम में लोड हो जाए, उसके बाद JavaScript लोड हो, ताकि उसको प्रॉपरली HTML elements मिल जाए। लेकिन अब आप यहाँ पे ये इसको बॉडी के बाद लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे इसको हेड के अंदर डाल सकते हो। बस यहाँ पे एक एट्रीब्यूट चलता है जो कि होता है डिफर। डिफर क्या करता है, आप अगर यहाँ पे देखो, Uh, this is a Boolean attribute is set to indicate a browser that the script is meant to be executed after the document has been parsed. मतलब ये जो आपको यहाँ पे HTML document है, ये जब आपका पार्स होकर डॉम में लोड हो जाएगा, उसके बाद आपको यहाँ पे इसको लोड करना है, तो आप यहाँ पे डिफर डाल, डाल सकते हो। तो चला के अगर आपको मैं यहाँ पे दिखाऊँ, रिफ्रेश करूंगा, Code for Interview आपको यहाँ पे एज इट इज मिलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद अपनी यहाँ पे जो JavaScript फाइल है उस पर आते हैं। मेरे को यहाँ पे क्या काम करना है, अगर आपने मेरी JavaScript की सीरीज देखी है, आ, अगर आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ दिखाऊँ, यहाँ पे चलते हैं, ठीक है। मैंने आपको बहुत चीज़ें एक्सप्लेन की हुई हैं, पूरी playlist है मेरी यहाँ पे एडवांस JavaScript के ऊपर, ये पूरी यहाँ पे playlist है एडवांस JavaScript. अगर आप यहाँ पे देखोगे इसको, तो इसमें मैंने आपको काफ़ी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई हैं, ठीक है। इसमें मैंने आपको यहाँ पे काफ़ी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई हैं। तो इसमें से ना मैंने आपको एक चीज़ समझाई थी यहाँ पे, अगर आप थोड़ा सा नीचे आओगे यहाँ पे, इस वाली वीडियो मैंने आपको एक चीज़ समझाई थी global name space and IIFE में कि हम कभी भी JavaScript में ग्लोबल वेरिएबल्स नहीं बनाते। ग्लोबल वेरिएबल्स आपके विंडो पे जाके अटैच होते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप ये वाली जो सीरीज है एडवांस JavaScript की, आप ये भी देखो, ये आपके इंटरव्यू की प्रिपरेशन कराएगी। ये, ये जो यहाँ पे सीरीज है ये आपके इंटरव्यू की प्रिपरेशन कराएगी। बहुत मतलब काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे एडवांस JavaScript के मैंने कवर किए। तो इस वाले वीडियो मैंने आपको एक, एक चीज़ एक्सप्लेन की थी कि हम कब कभी भी JavaScript में ग्लोबल वेरिएबल्स नहीं बनाते। तो सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पे आ, हमारे पास एक ऑनलोड फंक्शन होता है, ठीक है। मैं यहाँ पे सबसे पहले तो वो बना बना रहा हूँ। ऑनलोड फंक्शन आपका कब चलता है, जैसे आपकी app dot J S load होगी, मतलब अगर आपको कोई काम करना है अपनी फाइल के लोड होते ही, तो वो आपको यहाँ पे डालना होता है। विंडो डॉट ऑनलोड फंक्शन आपका तब काम करता है जैसी आपकी फाइल लोड होती है। फाइल लोड होते ही आपका सबसे पहला जो फंक्शन होता है वो ये वाला फंक्शन यहाँ पे फायर हो। तो विंडो डॉट ऑनलोड के अंदर अगर आपको कोई भी काम करना है तो वो आप यहाँ पे कर सकते हो। तो सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पे क्या क्या काम करना है, मेरे को यहाँ पे जो आपकी ये इनपुट फील्ड है, मेरी ये जो यहाँ पे इनपुट फील्ड है, इस इनपुट फील्ड में से मेरे को वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले तो ये वाली इनपुट फील्ड मेरे को यहाँ से पिक करनी पड़ेगी। तो उसके लिए मेरे को इस इनपुट फील्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक आईडी का यूज़ कर सकते हैं। आईडी की हेल्प से हम यहाँ पे इसको यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सपोज सर्च के नाम नाम डाला मैंने यहाँ पे और अब मेरे को इसको यहाँ से पिक करना है। ये जो इसके अंदर वैल्यू है इसको मेरे को यहाँ से पिक करना है। तो सबसे पहले तो कॉन्स्ट लिया मैंने यहाँ पे और कॉन्स्ट के बाद मैंने यहाँ पे सर्च बॉक्स डाला डाला और सर्च बॉक्स के अंदर मेरे को यहाँ पे अब उस, उसको फेच करना है। सबसे पहले तो डॉम टैग को मेरे को फेच करना है। अब आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ और बता देता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास डॉम होता है। डॉम क्या होता है? डॉम होता है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल। एक ट्री लाइक स्ट्रक्चर हो, होता है। अगर आप यहाँ पे एलिमेंट्स पे जाओगे तो ये आपका पूरा डॉम होता है। डॉम आपको ये बताता है कि आपकी वेबसाइट दिखती कैसी है और उसमें क्या क्या है। एक पूरा एक ट्री लाइक स्ट्रक्चर है, जो भी हमने सारा कोड लिखा है आप यहाँ पे देखो हेड से लेके बॉडी तक वो सब यहाँ पर आ चुका है। और ये जो आपकी यहाँ पे इनपुट फील्ड है इसको मेरे को सबसे पहले तो पिक करना पड़ेगा डॉम में से, उसके बाद ही तो मैं वैल्यू यहाँ से निकाल पाऊंगा। तो इसको पिक करने के लिए हमारे पास यहाँ पे वो चलता है डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर, ठीक है। डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर से हम किसी भी एक डॉम टैग को पिक कर सकते हैं। और मेरे को कौन से डॉम टैग को पिक करना है जिसमें जो आईडी है वो यहाँ पे सर्च के नाम से है। अगर वो एक आईडी है तो आपको यहाँ पे हैश लगाना पड़ेगा, अगर वो एक क्लास है तो आपको यहाँ पे डॉट लगाना पड़ेगा। तो वो एक आईडी है तो मैंने यहाँ पे हैश लगाया सर्च के नाम से, ये आईडी आएगी मेरे पास यहाँ पे। और कंसोल डॉट लॉग में अगर मैं आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स दिखाऊँ और चला के दिखाऊँ इसको यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे पूरा इनपुट टैग मेरे पास यहाँ पर आ चुका है। मेरे को यहाँ पे इसके अंदर से वैल्यू निकालनी है। वैल्यू निकालने के लिए मेरे को यहाँ पे एक फंक्शन इस पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। फंक्शन में यहाँ पे लगाना चाहता हूँ फोकस आउट। फोकस आउट क्या होता है, मेरे पास यहाँ पे कोई बटन नहीं है जो कि सबमिट बटन होता है। तो अगर मैं यहाँ पे कुछ भी लिख रहा हूँ तो मेरे को इसको सबमिट करना है। सबमिट करने के लिए मेरे पास बटन नहीं है, तो मैं चाहता हूँ कि जैसे मैं बाहर क्लिक करूँ, जैसे ही इससे फोकस हटे वैसे ही यहाँ पर मेरा जो यूज़र है वो यहाँ पे सर्च हो जाए, मतलब ये वाली जो वैल्यू है वो यहाँ से फेच हो जाए। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि जो सर्च बॉक्स है मेरा उसमें यहाँ पर एक इवेंट लगा लगा रहा हूँ। कौन सा इवेंट है? इवेंट है मेरा यहाँ पे फोकस आउट, जो मैंने आपको अभी भी बताया। और ये फोकस आउट पे कॉल बैक फंक्शन मेरे को यहाँ पे चाहिए। कॉल बैक फंक्शन होता है अपने पास यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि जैसे ही आपका ये वाली फाइल लोड होगी वो अपने आप यहाँ पे ये वाला फोकस आउट फंक्शन उस पर जाके अटैच हो जाएगा। फिर जैसे ही उसमें कोई वैल्यू डाल के फोकस आउट होगा तो ये वाला कॉल बैक फंक्शन उस केस में यहाँ पे कॉल होता है, ठीक है। कॉल बैक फंक्शन यहाँ पे होता है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे को यहाँ पे फॉर्म को सबमिट करना है। फॉर्म को सबमिट करने के बाद मेरे को यहाँ पे वो वैल्यू निकाल के लानी है। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक फॉर्म सबमिट फंक्शन है उसको मैंने यहाँ पे कॉल मार दिया, ठीक है। अब ये जो फॉर्म सबमिट फंक्शन है इसके अंदर से अब मेरे को आ, वो वैल्यू निकालनी है। तो कॉन्स्ट Form submit is equals to और एक इनलाइन एरो फंक्शन मैं यहाँ पे इसको बना रहा हूँ, ठीक है। अब मेरे को यहाँ पे ये, ये जो सर्च बॉक्स है इसके अंदर से यहाँ पे वैल्यू निकालनी है, तो आप यहाँ पे काम कर सकते हो, सर्च बॉक्स को मैं इसके अंदर पास नहीं कर, कर सकता, तो ये जो यहाँ पे आपका ये सर्च बॉक्स है, ठीक है, इसको यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। और मैं मैं ये देख रहा हूँ कि ये जो सर्च बॉक्स है अगर इसके अंदर वैल्यू है, मतलब इसके अंदर जो वैल्यू है वो एम्प्टी नहीं है, तो उस केस में क्योंकि आ, मैंने सपोज यहाँ पे वैल्यू डाली नहीं, ठीक है, और मैंने बाहर क्लिक कर दिया तो भी तो फोकस आउट हो जाएगा, तो मेरे को एक चेक लगाना पड़ेगा कि इसके अंदर वैल्यू होनी चाहिए इनपुट फील्ड के अंदर, तो ही ये क्या करे, वैल्यू निकाले और मेरे को यूजर निकाल के दे, ठीक है। यूजर निकालने के लिए एक फंक्शन हम यहाँ पे बना लेंगे जो कि गेट यूजर फंक्शन होगा, और जो सर्च बॉक्स में से वैल्यू आएगी वो सर्च बॉक्स डॉट वैल्यू एक एट्रीब्यूट होता है, उसके अंदर से आप वैल्यू को निकाल सकते हो। मैंने यहाँ पे ये निकाला, अब मेरे को यहाँ पे एक फंक्शन बनाना है जो कि होगा यहाँ पे गेट यूजर फंक्शन, और मैं चाहता हूँ कि जब ये वैल्यू मैं यहाँ से निकाल लूँ तो उसके बाद ये जो यहाँ पे सर्च बॉक्स की जो वैल्यू है ये वापस से एम्प्टी हो जाए, मतलब इनपुट फील्ड आपकी वापस एम्प्टी हो जाए, तो उसके लिए आपको यहाँ पे इसको एम्प्टी से असाइन करना पड़ेगा। सेव किया, चला के दिखाता हूँ। सपोज मैंने यहाँ पे Code for Interview डाला और बाहर क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पे देखोगे इनपुट फील्ड यहाँ पे एम्प्टी हो जाएगी। आप यहाँ पे देखो इनपुट फील्ड यहाँ पे एम्प्टी हो गई। तो ये कुछ यहाँ पे इस तरह से वर्क वर्क करता है। अब मेरे को यहाँ से यूज़र को निकालना है, तो यूज़र को निकालने के लिए मैंने यहाँ पे गेट यूज़र ये डाल, डाल डाला। मेरे को यहाँ पे सबसे पहले तो आ, मेरे को यूज़र को डिस्प्ले करवाना है नीचे, इसके नीचे मेरे को यहाँ पे यूज़र को डिस्प्ले करवाना है। तो यूज़र को मेरे को सबसे पहले तो फेच करना पड़ेगा। फेच करने के लिए एक एपीआई यूआरएल चाहिए मेरे को। विदाउट एपीआई यूआरएल मैं इसको फेच कर ही नहीं सकता। तो गिटहब है ना एक एपीआई देता है जिसकी हेल्प से आप जो यूज़र्स हैं उनको फेच कर सकते हो। पब्लिक एपीआई है, API dot GitHub dot com के नाम से है, आप इसको सर्च करोगे आपको मिल भी जाएगा, और ये यूज़र्स के नाम से है, ठीक है। तो सपोज़ मैंने यहाँ पे इसको सर्च किया, तो इसको सर्च करने के लिए आप यहाँ पे फेच फंक्शन एक बहुत फे, फेमस एक फंक्शन है JavaScript में, आप यहाँ पे उसका यूज़ कर सकते हो। फेच फंक्शन एक असिंक्रोनस फंक्शन है। आ, अगर आप थोड़ा सा डीप जाओगे JavaScript में तो फेच फंक्शन JavaScript का पार्ट नहीं है, ठीक है। अगर आप JavaScript पढ़नी स्टार्ट कर रहे हो तो आपको इस तरह से लेके चलना है कि फेच फंक्शन JavaScript का ही पार्ट है, बट जैसे जैसे आप एडवांस JavaScript की तरफ जाओगे तो आपको पता चलेगा कि फेच फंक्शन JavaScript का पार्ट ही नहीं है, वो वेब एपीआई का पार्ट है। JavaScript सिंक्रोनस लैंग्वेज है और फेच फंक्शन एक असिंक्रोनस फंक्शन है। तो एक तो एक सिंक्रोनस लैंग्वेज असिंक्रोनस फंक्शन के साथ कैसे वर्क कर रहा है, ठीक है, थोड़ा सा एक कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो इसके लिए आपको वेब एपीआई पढ़ना पड़ेगा कि वेब एपीआई क्या होता है, वेब वेब एपीआई कैसे फंक्शन करता है, ठीक है। तो उसका पार्ट है, लेकिन अभी उसमें नहीं जाते। ये वाला जो वीडियो है वो थोड़ा सा बिगनर फ्रेंडली है, <laughs> एडवांस JavaScript की तरफ अभी फ़िलहाल नहीं जाते। तो यहाँ पे मेरे को जो आपका फेच फंक्शन है उसको यहाँ पे कॉल करना है। फेच फंक्शन आपका A P I U R L लेता है, ठीक है। तो जो आपका यहाँ पे A P I U R L है उसको मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे suppose A P I U R L डाला। A P I U R L के साथ आ, मेरे को यहाँ पे आपका यूज़र नेम डालना पड़ेगा, ठीक है। यूज़र नेम क्या होगा? यूज़र नेम आप यहाँ पे देखो गेट यूज़र के अंदर मैंने यहाँ पे वैल्यू डाली है और जो आप यहाँ पे सर्च गिटहब यूज़र हेयर जो आप यहाँ पे सर्च कर रहे हैं यूज़र की जगह इसको यूज़र नेम कर देता हूँ, थोड़ा क्लियरिटी अच्छी बनेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका यूज़र नेम है वो यहाँ से निकल के आएगा, जो मैंने इसके अंदर पास कर दिया, गेट यूज़र के यहाँ पे इसके अंदर पास कर दिया, तो मेरे को यहाँ पे यूज़र नेम मिलेगा और यहाँ आप यहाँ पे जो भी यूज़र को सर्च कर रहे हो आप यहाँ पे उसको कंकैट करा सकते हो, ठीक है। यूज़र नेम मैंने यहाँ पे ऐसे कंकैट करा दिया। ये पुराना मेथड है, ठीक है। नए मेथड में आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। यूज़र्स को यहाँ से हटाते हैं, ठीक है, फॉरवर्ड स्लैश वहाँ से हटाया मैंने। आप यहाँ पे जो प्लस लगा कंकैट कराने से अच्छा आप यहाँ पे जो नए मेथड्स हैं उनका आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो और आप यहाँ पे डॉलर के साथ इसको वेरिएबल को यहाँ पे डाल सकते हो, कुछ इस तरह। तो ये भी एक मेथड है, ठीक है, आप इसका भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। एंड इसका एक रिस्पॉन्स आएगा, उस रिस्पॉन्स को मेरे को कहीं पे डालना पड़ेगा, तो कॉन्स्ट करके रिस्पॉन्स को यहाँ पे स्टोर करा लेते हैं। वेरी नाइस, ठीक है। अब ये एक असिंक्रोनस फंक्शन है। असिंक्रोनस फंक्शन एक प्रॉमिस को रिटर्न करता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इसको इस पे वेट करना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा रिजल्ट का, तो उसके लिए यहाँ पे अवेट लगाना पड़ता है। फेच फंक्शन एक असिंक्रोनस फंक्शन है, इसको रिस्पॉन्स लाने में टाइम लगेगा, ठीक है। तो आपको जब तक रिस्पॉन्स नहीं आता तब तक आपको वेट करना पड़ेगा, आप उसके लिए आपको यहाँ पे अवेट कीवर्ड का यूज़ करना पड़ता है। पुराना जो कॉन्सेप्ट है वो डॉट डॉट then का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। सिंटेक्स थोड़े अपडेट हो गए E S five E S six में, तो अब यहाँ पे अवेट आ, आ गया इसकी जगह। तो आपको फेच फंक्शन के साथ यहाँ पे अवेट लगाना पड़ेगा रिस्पॉन्स की वेट करने के लिए, लेकिन अवेट चलता है असिंक फंक्शंस के अंदर, तो आपको यहाँ पे असिंक कीवर्ड लगाना पड़ेगा ताकि अवेट वर्क कर जाए। फेच फंक्शन एक ब्लॉब को रिटर्न करता है, तो उस ब्लॉब को आपको जेसन में कन्वर्ट करना पड़ता है, तो आपको यहाँ पे फिर से रिस्पॉन्स के अंदर आपको यहाँ पे डॉट जेसन यूज़ करना पड़ेगा और इसके अंदर आपका सारा डेटा आएगा, तो इसको डेटा के अंदर स्टोर करा लेते हैं, ठीक है। चला के अगर आपको मैं यहाँ पे दिखाऊँ, नेटवर्क टैग नेटवर्क टैब के अंदर यहाँ पे चलते हैं और इसको ले लेते हैं fetch X H R, very nice. यहाँ पे मैं सपोज सर्च कर रहा हूँ कुणाल त्यागी नाइन, जो मेरा गिटहब यूजर नेम है। इसको सर्च किया मैंने, क्या हुआ ये वर्क क्यों नहीं कर रहा? एक मिनट मेरे को देखना पड़ेगा। कुणाल त्यागी नाइन मैंने यहाँ पे डाला, ओ पेज रिफ्रेश हो रहा है यहाँ पे। मेरे को यहाँ पे जब मैंने फॉर्म सबमिट किया तो उसके बाद मेरे को यहाँ पे डालना पड़ेगा रिटर्न फॉल्स, वरना ये वर्क नहीं कर, करेगा। इसका डिफॉल्ट बिहेवियर को मेरे को यहाँ पे प्रिवेंट करना पड़ेगा। तो कुणाल त्यागी नाइन सपोज मैंने यहाँ पे डा, डा, डाला, रिफ्रेश किया, अब भी रिफ्रेश हो, हो रहा है, ठीक है। एक काम और कर सकते हैं, इनपुट फील्ड के अंदर यहाँ पे ऑन सबमिट पे मेरे को रिटर्न करना पड़ेगा इसको। ये जो यहाँ पे आपका फॉर्म है, ठीक है, सबसे पहले तो I D is equals to यहाँ पे फॉर्म ले लेते हैं और यहाँ पे ऑन सबमिट पे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, रिटर्न कर रहा हूँ और फॉर्म सबमिट। तो जो सेम फंक्शन है उसको मैंने यहाँ पे कॉल मार दिया, ठीक है। ये वाला जो आपका यहाँ पे फॉर्म सबमिट फंक्शन है इसको मैंने यहाँ पे कॉल मार दिया, जो कि यहाँ पे रिटर्न फॉल्स को ही रिटर्न कर रहा है। तो अब होपफुली चलना चाहिए, एक सेकेंड सर्च करके देखते हैं। नाइस, चल गया। तो आप यहाँ पे देखो इस बार यहाँ पे पेज रिफ्रेश नहीं हुआ और यहाँ पे एक कॉल गई है। आप यहाँ पे देखो यहाँ पे नेटवर्क कॉल गई है, जो जिसने यहाँ पे कॉल किया है A P I dot GitHub dot com slash users slash जो कि मेरा यूज़र नेम है वो एक गेट कॉल है जिसने यहाँ पे रिटर्न किया है 200 ओके, मतलब स्टेटस कोड यहाँ पे 200 है। एपीआई अपनी बिल्कुल परफेक्ट चली है और यहाँ पे यूज़र की जो सभी इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे मेरे पास फेच होके आई है। आप यहाँ पे देखो एवेटार जो यूआरएल है वो यहाँ पर आया है। इसको अगर आपको मैं यहाँ पे सर्च करके दिखाऊँ तो आप यहाँ पे देखो जो यूज़र जो फोटो है वो आ चुकी है, बायो आ गया, ठीक है, ब्लॉग आ गया, जो यूज़र नेम है लिंक्डइन यू आर एल वो भी यहाँ पे आ चुका है। और क्रिएटेड एट जब मैंने अपने लिंक्डइन की प्रोफाइल बनाई थी, मतलब गिटहब प्रोफाइल जब मैंने अपनी बनाई थी, वो वाला ईयर आ गया यहाँ पे। इवेंट यूआरएल ये कुछ होगा, ये फॉलोअर्स हैं, फॉलोअर यूआरएल, फॉलोइंग है। तो आप यहाँ पे देखो पूरी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, लोकेशन क्या है, ठीक है, ये लॉगिन यूज़र नेम है, नोड आईडी होगा कुछ, और आप यहाँ पे देखो ये पूरी इन्फॉर्मेशन मेरे पास यहाँ पर आ चुकी है। अब इसका मेरे को यहाँ पे यूज़ करना है इस इन्फॉर्मेशन का, तो उसके लिए ये ये जो मेरे, मेरे पास यहाँ पे इनपुट फील्ड है इसके नीचे मेरे को अपनी जो इन्फॉर्मेशन है उसको यहाँ पे डिस्प्ले करवाना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, फॉर्म के नीचे एक डिव टैग डाल रहा हूँ मैं, और डिव में आईडी में यहाँ पे ले रहा हूँ मेन के नाम से, ठीक है, क्योंकि जो वैल्यूज़ है मेरे को यहाँ पे इसमें डायनेमिकली इंसर्ट करनी पड़ेगी इस वाले मेन के अंदर, क्योंकि वैल्यू मेरी यहाँ पे यहाँ पे निकल के आई है, जो वैल्यूज़ है मेरी वो यहाँ पे डेटा के अंदर निकल के आई है। अब मेरे को इस वाली वैल्यू को उस मेन के अंदर डायनेमिकली इंसर्ट करना है, तो वो कैसे कर, कर सकते हैं। सबसे पहले जो मेरा यहाँ वहाँ पे मेन मैंने बनाया उसको मेरे को यहाँ पे फेच करना पड़ेगा। तो उसको फेच करने के लिए कॉन्स्ट और main is equals to and document dot query selector, और किस नाम से है, हाई ये स्लैश स्लैश बोल रहा हूँ हैश मेन, ठीक है। तो मेन मेरे पास यहाँ पर आ चुका है, मेन के अंदर मेरे को इसको इंसर्ट करना है। सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पे एक कार्ड बनाना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे देखो ना, ये जो आप यहाँ पे देख रहे हो, ये जो पूरा बॉक्स है, इसको एक यूआई के टर्म में कार्ड बोला जाता है। मतलब जब आप आगे जाकर लाइब्रेरीज का यूज़ करोगे, जो कि फ्रंट एंड लाइब्रेरीज है, उसमें कोई भी लाइब्रेरी हो सकती है, बूटस्ट्रैप है, मटेरियल यूआई है, कोई भी है, उसमें इस चीज़ को कार्ड बोला जाता है। तो ये वाला काम थोड़ा ध्यान से करना। मैंने यहाँ पर क्या लिखा, मैंने यहाँ पर एक कार्ड बनाया और कार्ड में मैं यहाँ पे बैकटिक का यूज़ कर रहा हूँ, जो टैब के ऊपर जो होता है मैंने यहाँ पे उसका यूज़ यूज़ किया क्योंकि उसके साथ आप क्या कर सकते हो, स्ट्रिंग को नेक्स्ट लाइन में डाल सकते हो। और मैंने यहाँ पे डिव डाला और इसका क्लोजिंग डिव ले लेते हैं। क्लोजिंग डिव भी मैंने यहाँ पे डाल डाल डाला। इसके बाद ये ये तो पूरा रैपर है, ये ये जो मैंने डिव लिया ये पूरा रैपर है और जो पूरा रैपर है वो दो हिस्सों में डिवाइडेड है। एक तो ये वाला पार्ट है और फिर यहाँ पे ये वाला पार्ट है। तो मेरे को यहाँ पे दो डिव और चाहिए। ये मेरा यहाँ पे लेफ्ट वाला पार्ट है और ये मेरे पास यहाँ पे राइट वाला पार्ट है। लेफ्ट वाला पार्ट अगर आप यहाँ पे देखो तो इसमें एक फ़ोटो लग, लगी हुई है। तो ये वाली फ़ोटो हम यहाँ पे लगा सकते हैं। कैसे लगा लगानी है? फ़ोटो लगाने के लिए जो टैग होता है वो होता है I M G tag. I M G के अंदर एस आर सी होता है जो कि एक वेरिएबल होगा। और आप वेरिएबल को कंकैट कैसे कर सकते हो, मैंने बताया था आपको कि आप यहाँ पे डॉलर लगा के इसको यहाँ पे कंकैट कर सकते हो। जो आपका सारा डेटा है वो डेटा के अंदर है, जो मैंने अभी आपको दिखाया था नेटवर्क टैब के अंदर। ये जो यहाँ पे मैं आपको सभी दिखा रहा था, ये आपका जो पूरा डेटा है वो डेटा के अंदर है। जो वेरिएबल है वो avatar underscore U R L है। इसको कॉपी कर लेते हैं। तो यहाँ पे data dot avatar underscore U R L यहाँ पे मैंने लिखा। एक ऑल्ट चलता है तो यहाँ पे सपोज ऑल्ट ले लिया मैंने और यहाँ पे ऑल्ट के अंदर सपोज डीपी डा, डा, डाला और इसको सेल्फ क्लोज क्लोजिंग टैग के साथ मैंने यहाँ पे क्लोज कर दिया। या सेल्फ क्लोजिंग की ज़रूरत नहीं, आप ऐसे भी डाल सकते हो तो भी चलेगा। अब ये जो पूरी इन्फॉर्मेशन है इसको मेरे को डेटा के अंदर डालना है, वो सॉरी मेन के अंदर डालना है। मेन के अंदर डालने के लिए हमारे हमारे पास यहाँ पे एक, अगर वो एक सिंपल टेक्स्ट है तो आप यहाँ पे लिखते हैं इनर टेक्स्ट, ठीक है। इनर टेक्स्ट क्या करता है, वो HTML टैग्स को रिकॉग्नाइज नहीं कर, करता और वो HTML टैग्स को ऐसे के ऐसे ही यूआई पे प्रिंट कर देगा। लेकिन अगर आपको HTML टैग्स को रिकॉग्नाइज करवाना है तो इनर टेक्स्ट की जगह हम डालते हैं इनर HTML और इसमें मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे कार्ड को। तो अगर आप यहाँ पे ये लिखोगे तो ये इतने से वर्क कर जाएगा। चला के अगर आपको मैं यहाँ पे दिखाऊँ, इसको रिफ्रेश किया, अरे क्या हुआ, ये तो चलना चाहिए था। अच्छा वो सॉरी, पहले ये भी तो करना पड़ेगा। <laughs> तो सपोज मैंने यहाँ पे ये डाल डाल डाला तो आप यहाँ पे देखो जो फोटो है वो मेरे पास यहाँ पर आ चुकी है। डिस्प्ले फ्लेक्स मैंने डाला हुआ था तो उसकी वजह से ये फोटो यहाँ पे साइड में आई है। मेरे को यहाँ पे एक चीज़ और डालनी पड़ेगी, डिस्प्ले फ्लेक्स के साथ तो मेरे को यहाँ पे फ्लेक्स डायरेक्शन को कॉलम करना पड़ेगा, उसके बाद ये वर्क कर जाएगा। एक काम और करते हैं, आ, ये जो आपका यहाँ पे फंक्शन है गेट you, you, user, इसको मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कॉल कर रहा हूँ, ठीक है, इसके अंदर, और यहाँ पे मैं एक यूज़र नेम पास कर रहा हूँ जो कि है यहाँ पे कुणाल त्यागी नाइन। ताकि मैं यहाँ पे ऐसा इसलिए कर रहा हूँ ताकि जब मैं यहाँ पे इसको लोड करूँ तो मेरे को यूज़र नेम डालने की ज़रूरत ना पड़े और वो यहाँ पे अपने आप आ जाए। इसके बाद बाकी चीज़ें इसमें लगा लेते हैं, जैसे यहाँ पर अगर आप नीचे आओगे तो अब जो सेकंड डिव है, जो राइट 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 साइड वाला पार्ट है, उसमें मेरे को यहाँ पे काम काम करना है। एंड uh, काम यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पे हेडिंग डालनी है, एच टू टैग का मेरे को यहाँ पे यूज़ करना है और एच टू टैग में मेरे को यहाँ पे नाम लिखना है, तो उसके लिए डॉलर एंड दिस, और यहाँ पे डालना सपोज डेटा डॉट नेम, क्योंकि उस ऑब्जेक्ट के अंदर नेम जो फील्ड थी वो आपके डेटा के अंदर थी, वो नेम नेम के अंदर थी।
इसके बाद यहाँ पर एक पी टैग का यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। पी होता है पैराग्राफ टैग और यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ डेटा डॉट बायो कि जो मेरी यहाँ वहाँ पे गिटहब पे बायो है, यहाँ पर वो आ जाएगी। इसके बाद मैं यहाँ पर एक अनऑर्डर्ड लिस्ट बना रहा हूँ। ये यहाँ पर एक अनऑर्डर्ड लिस्ट है और अब मेरे को यहाँ पे अपने जो फॉलोइंग और फॉलोअर्स हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन मेरे को यहाँ पे डालनी है with number of repos dollar लगा के, क्योंकि एक वेरिएबल है ये, और डेटा डॉट फॉलोइंग और यहाँ पे सिंपल एल आई मैंने डाला था, एक और एल आई यहाँ पे ले लेते हैं, और डेटा डॉट फॉलोअर्स ठीक है, और स्लैश एल आई ये सभी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपकी डेटा ऑब्जेक्ट के अंदर है, और डेटा ऑब्जेक्ट के अंदर जितनी भी आपके यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है उसको मैं यहाँ पे सिंपल फेच कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा। लेकिन आपको यहाँ पे फिर लिखना पड़ेगा कि ये आपके यहाँ पे फॉलोअर्स हैं या फिर ये आपके फॉलोइंग्स हैं तो स्ट्रॉन्ग करके, स्ट्रॉन्ग मतलब वो आपका जो आपका फ़ोन वेट है उसको यहाँ पे बढ़ा देगा। और यहाँ पर फॉलोइंग 36 फॉलोइंग सपोज, और यहाँ पे सपोज मैंने स्ट्रॉन्ग लिया और यह हो जाएगा आपका यहाँ पे फॉलोअर्स, ठीक है। स्ट्रॉन्ग को यहाँ पे क्लोज भी करना करना पड़ेगा वरना वो वर्क नहीं करेगा। और ऊपर भी मेरे को यहाँ पे सेम काम करना है, स्ट्रॉन्ग को मेरे को यहाँ पे क्लोज करना है। और उसके बाद यहाँ पर मेरी कितनी रेपोज हैं, तो पब्लिक रेपोज हमारी यहाँ पे गिटहब पे दो तरह की रेपोजिटरीज बनती हैं, एक तो प्राइवेट होती हैं, एक पब्लिक होती हैं। पब्लिक रेपोजिटरीज जो होती हैं वो लिस्टेड होती हैं, तो पब्लिक अंडरस्कोर रेपो के अंदर से वो आएगा यहाँ पे रेपोज, ठीक है। एंड इसके बाद सिंपल मेरे को यहाँ पे स्ट्रॉन्ग करके और यहाँ पे रेपोज और इसको यहाँ पे स्ट्रॉन्ग को मैंने यहाँ पे क्लोज किया और यहाँ पे आपको फिर एल आई को क्लोज करना है। तो ये यहाँ पे कुछ इस तरह से वर्क करेगा। आप यहाँ पे देखो ये कुछ यहाँ पे इस तरह से वर्क कर रहा है। आपको अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करके फिर से यहाँ पे दिखाऊँ, नेटवर्क टैब को यहाँ पे रिफ्रेश कर लेते हैं। आप यहाँ पे अगर देखोगे तो ये आपके यहाँ पे फॉलोअर्स हैं, ठीक है, जो कि हमने यहाँ पे डेटा डॉट फॉलोअर्स यहाँ पे डायरेक्टली लिखे हैं और इसके नीचे यहाँ पे हमारे पास फॉलोइंग है, जो यहाँ पे आपका डेटा डॉट फॉलोइंग आ गया। और इसके नीचे अगर आप यहाँ पे आओगे तो आपके पास यहाँ पे पब्लिक रेपोज हैं, जो कि मेरे पास यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है, जिसकी इन्फॉर्मेशन मेरे पास यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। इसके बाद मेरे को अब यहाँ पे जितनी मेरी repositories हैं वो मेरे को यहाँ पे चाहिए, तो उसके लिए हम यहाँ पे काम कर सकते हैं। उसके लिए एक अलग एपीआई मेरे को यहाँ पे कॉल करनी पड़ेगी, ठीक है। तो उसके लिए अभी के लिए मैं यहाँ पे सिंपल आईडी और यहाँ पे रेपोज डाल के इसको छोड़ रहा हूँ, ठीक है। उसको देखेंगे एक डिफरेंट फंक्शन के अंदर। तो अभी के लिए मैंने बस यहाँ पे इतना लिखा हुआ है। तो अभी के लिए सिर्फ यहाँ पे मेरे पास ये इन्फॉर्मेशन है एंड एक सेकेंड मेरे को यहाँ पे और चाहिए। आपके पास यहाँ पे पेरेंट डिव है, फिर आपके पास यहाँ पे ये वाला डिव आ गया एंड ये जो मेरे को डालना है ये इस वाले डिव के अंदर डालना है, क्योंकि ये दोनों मेरे को साइड बाय साइड अलाइन करना है। नाइस। तो अगर आप यहाँ पे इतना लिखोगे तो ये मेरे पास यहाँ पे कार्ड बन के तैयार है। इस कार्ड से क्या आया है अपने पास वो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। ये मेरे पास यहाँ पे इस कार्ड से आया है, ठीक है।
अब बस मेरे को यहाँ पे इसमें CSS को अपडेट करना है, तो CSS को यहाँ पे अपडेट कर लेते हैं। सबसे पहले ये जो यहाँ पे पेरेंट है, पेरेंट में यहाँ पे क्लास ले लेते हैं। Class is equals to suppose card से मैंने यहाँ पे क्लास ली और यहाँ पे आ जाते हैं, सबसे नीचे चलते हैं। इनपुट के बाद डॉट कार्ड में यहाँ पे ले ले रहा हूँ क्योंकि वो यहाँ पे क्लास है, तो यहाँ पे डॉट कार्ड मैंने यहाँ पे लिया। एक काम करते हैं, बैकग्राउंड कलर यहाँ पे ले लेते हैं। बैकग्राउंड कलर यहाँ पे मैं ब्लू का एक शेड ले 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 रहा हूँ जो कि होता है यहाँ पे four C two eight eight five, जो हमने पहले भी लिया था, और ये यहाँ पर आ चुका है जो इनपुट फील्ड में लिया हुआ है, सेम मैंने यहाँ पर ये लिया है। जो ये इमेज है इसमें सबसे पहले CSS लगाते हैं क्योंकि इमेज की हालत काफ़ी ख़राब हुई हुई है। तो यहाँ पे क्लास ले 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 लेता हूँ मैं एवेटार के नाम से, और वापस आते हैं और यहाँ पे डॉट एवेटार, इसकी मेरे को हाइट और विड्थ को सेट करना पड़ेगा। तो हाइट यहाँ पे ले लेते हैं 150 पिक्सल्स, ठीक है। विड्थ यहाँ पे ले लेते हैं 150 पिक्सल्स, वेरी नाइस। और अगर आपको मैं यहाँ पे चला के दिखाऊँ तो जो इमेज है वो यहाँ पे इस टाइम पे छोटी हो जाएगी, जो कि यहाँ पे हो चुकी है। बॉर्डर ले लेते हैं यहाँ पे 10 पिक्सल सॉलिड, एंड एक कलर मैं यहाँ पे ले रहा हूँ। मैं यहाँ पे चा, चाहता हूँ कि एक मोटा बॉर्डर आए, तो two A two A and seven two यहाँ पे ले रहा हूँ, जो हमने पहले भी लिया था। तो ये मैं बॉर्डर यहाँ पे चाहता हूँ जो कि यहाँ पे इससे मैच कर रहा है। एंड इसके बाद जो बॉर्डर रेडियस है इसको मेरे को पूरा घुमाना है, राउंड करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे काम कर सकते हैं। बॉर्डर रेडियस को अगर आप यहाँ पे फिफ्टी परसेंट डाल दोगे तो आपकी जो इमेज है वो पूरी घूम जाएगी। तो ये कुछ यहाँ पे इस तरह से वर्क करता है। मेरे को जो इमेज है और जो ये टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको साइड बाय साइड अलाइन करना है, तो इनके पेरेंट में मेरे को यहाँ पे डालना पड़ेगा डिस्प्ले फ्लेक्स। डिस्प्ले फ्लेक्स क्या करता है, वो जो भी चाइल्ड होगा, चाइल्ड में जितने भी एलिमेंट्स होंगे उन सबको एक लाइन में मूव कर देगा, जो कि यहाँ पे इसने किया भी है। तो ये कुछ यहाँ पे इस तरह से वर्क करता है। लीनियर ग्रेडियंट मेरे को यहाँ पे डालना है। सबसे पहले तो एक काम करते हैं, मैक्सिमम विड्थ यहाँ पे दे देते हैं एक। मैक्सिमम विड्थ मैं यहाँ पे सपोज दे रहा हूँ 800 पिक्सल्स, ठीक है। मिनिमम विड्थ तो जो जितना कंटेंट है उतनी उठाएगी, लेकिन एक मैक्सिमम विड्थ मेरे को यहाँ पे चाहिए ताकि जो विड्थ है वो ज़्यादा एक्सीड ना कर जाए। थोड़ी सी पैडिंग ले लेते हैं तो ताकि आसपास थोड़ा सा स्पेस बन जाए, ये कुछ आसपास यहाँ पे स्पेस बन जाएगा। एंड ये यहाँ पे जैसे मैंने ये इसको घुमाया हुआ है ना बॉर्डर से, ऐसे मेरे को यहाँ पे इसको भी घुमाना है, तो ये घूम जाएगा आपका यहाँ पे बॉर्डर रेडियस से। बॉर्डर रेडियस कितना चाहिए, सपोज ट्वेंटी पिक्सल ले लेते हैं, ठीक है। ट्वेंटी पिक्सल ज़्यादा नहीं होना चाहिए, हाँ ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल ठीक है। ऊपर है ना ये, इन दोनों के बीच में गैप नहीं है, तो थोड़ा सा मेरे को मार्जिन बॉटम लेना पड़ेगा। ऊपर इनपुट में मेरे को यहाँ पे हल्का सा मार्जिन बॉटम लेना पड़ेगा ताकि दोनों में स्पेस आ जाए। तो मार्जिन बॉटम कितना लें, थर्टी फाइव पिक्सल्स में सपोज यहाँ पे मार्जिन बॉटम ले ले रहा हूँ। नाइस, बहुत बढ़िया। एंड अब इसके बाद अब मेरे को यहाँ पे जो एक कलर है, ठीक है, ये कलर थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा, तो इस कलर को थोड़ा सा बेहतर बनाते हैं। बेहतर बनाने के लिए आप यहाँ पे जो बैकग्राउंड इमेज है उसका आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो और इसमें आप डाल सकते हो लीनियर ग्रेडियंट। लीनियर ग्रेडियंट क्या करता है, लीनियर ग्रेडियंट है ना कुछ कलर्स का कॉम्बिनेशन है। जैसे सपोज मैंने यहाँ पे रेड और येलो लिखा, तो अब पूरे उसमें रेड से लेके येलो आ जाएगा। आप यहाँ पे देखोगे टॉप टू बॉटम वर्क करता है और आप यहाँ पे देखो रेड से स्टार्ट हुआ और फिर बॉटम में यहाँ पे येलो आ गया। आप इसको चेंज भी कर सकते हो। सपोज़ मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ टू टॉप, ठीक है, मतलब नीचे से ऊपर को जाए, तो आप यहाँ पे देखो नीचे से ऊपर को जा रहा है, पहले रेड है फिर यहाँ पे येलो है। तो ये कुछ यहाँ पे इस तरह से वर्क करते हैं। आप जैसे भी यहाँ पे इसको चाहें आप डिफाइन कर सकते हो। इसका फ़ायदा क्या होता है? फ़ायदा इसका होता है, ठीक है, फ़ायदा इसका ये होता है कि इसमें दो तीन कलर्स का शेड आ जाता है। आप जितने भी कलर्स यहाँ पे देना चाहें उतने कलर्स का यहाँ पे आप शेड दे सकते हो। जैसे सपोज एक और कलर मैं यहाँ पे ले ले रहा हूँ ग्रीन कलर, तो ये आपके पास यहाँ पे एक शेड आ जाएगा, ठीक है। और अगर इसको मैं सपोज यहाँ पे वाइट कर दूँ तो आप यहाँ पे देखोगे इस तरह से यहाँ पे आप शेड बना सकते हो। तो आप है ना यहाँ पे एक काम और भी कर सकते हो, आप यहाँ पे ये भी डाल सकते हो कि कौन सा कलर आपको कितना चाहिए। जैसे सपोज़ दो कलर मेरे को यहाँ पे चाहिए, रेड चाहिए मेरे को यहाँ पे ज़ीरो परसेंट और ग्रीन जो चाहिए मेरे को यहाँ पे चाहिए चाहिए सपोज हंड्रेड परसेंट, ठीक है। एक एग्जांपल दे रहा हूँ और आप यहाँ पे देखोगे तो ये कुछ यहाँ पे इस तरह से वर्क करेगा, ठीक है। आप यहाँ पे देखो ग्रीन ने यहाँ पे इसको काफ़ी ढका हुआ है, आप इसको घुमा भी सकते हो। जैसे मैंने आपको बाय डिफॉल्ट बताया था कि ये टॉप टू बॉटम वर्क करता है, फिर मैंने यहाँ पे डाला था टू टॉप, ठीक है, कि ये नीचे से ऊपर आ जाए, और आप यहाँ पे इसको डिग्रीज में भी देते दे सकते हो। जैसे सपोज मैं 90, तो मैंने यहाँ पे डी ई जी लिखा तो 90 डिग्रीज, आप यहाँ पे देखो 90 डिग्री वो घूम गया। यहाँ पे 45 डिग्री दिखाता हूँ तो आप यहाँ पे देखो ये यहाँ से अब इस एंगल पर है, ठीक है, 45 है। और सपोज 300 लिया मैंने यहाँ पे इसको, तो आप यहाँ पे देखो ये कुछ इस तरह से है। तो ये कुछ यहाँ पे इस तरह से वर्क वर्क करता है। लेकिन मेरे को यहाँ पे जो अपने कलर कलर्स हैं जो मेरे को चाहिए यहाँ पे वो डाल लेते हैं। एक कलर मेरे को यहाँ पे चाहिए four C two eight eight five, ठीक है, जो हमने ऊपर भी दिया था कहीं पर। और दो कलर्स का कॉम्बिनेशन चाहिए मेरे को, और एक और कलर मेरे को यहाँ पे चाहिए जो कि होगा four C eleven A C, ठीक है। ये दो कलर्स मेरे को यहाँ पे चाहिए और आप यहाँ पे देखो बिल्कुल मस्त है। और इसको पंद्रह डिग्री और बढ़ा लेते हैं, ठीक है। अब इसके बाद जो ये वाला ठीक है, अब इसके बाद ये जो मेरे पास यहाँ पे ये वाली इन्फॉर्मेशन है इसको भी यहाँ पे ठीक करते हैं। तो इसको ठीक करने के लिए यहाँ पर मेरे को क्लास डालनी पड़ेगी। ये जो आपका यहाँ पे सेकंड वाला डिवाइस में क्लास ले लेते हैं सबको यूज़र के नाम से, जहाँ पर मेरे पास जो यूज़र इन्फॉर्मेशन है उसको हम यहाँ पे फिल आउट करेंगे। तो यूज़र मैंने यहाँ पे लिखा और यूज़र में सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पे कलर डालना है। तो पूरे में मेरे को यहाँ पे कलर अप्लाई करना है जो कि यहाँ पे ट्रिपल ई होगा। एंड uh, साथ में हल्का सा यहाँ पे मार्जिन लेफ्ट डालना है। मार्जिन लेफ्ट में आपको दिखाता हूँ क्यों डालना है मेरे को, क्योंकि वो वहाँ पे बिल्कुल इससे एकदम चिपका हुआ है फोटो से, तो हल्का सा मार्जिन लेफ्ट मेरे को यहाँ पे लेके चलना है। तो सर ये तो यहाँ पे बिल्कुल ठीक है। ऊपर से मार्जिन उठा रहे है एच टू में, तो एच टू में मेरे को यहाँ पे जो मार्जिन टॉप पे उसको यहाँ पे हम ज़ीरो कर देते हैं, ठीक है, वेरी नाइस, और सेव करते हैं। अब ये जो यहाँ पे आपकी ये लिस्ट है इसको मेरे को एक लाइन में लेके आना है, तो जो आपका यहाँ पे यूएल है उस पर वर्क करते हैं। तो सबसे पहले तो आ, एक काम करते हैं, क्योंकि यूएल मेरे को उधर भी बनाना पड़ेगा, तो यूज़र के साथ इसको लेके चलते हैं, ठीक है, यूज़र, और मैंने यहाँ पर लिया इसको यूएल, इसमें भी ले लेते हैं यूज़र का जो यहाँ पे पेरेंट क्लास यूज़र है, उसके बाद जो चाइल्ड है वो यहाँ पे एच टू है। तो यूज़र के अंदर जो यहाँ पे यूएल है उसमें मैं यहाँ पे ले रहा हूँ डिस्प्ले फ्लेक्स, ताकि ये तीनों एक लाइन में मूव हो जाएं, बिल्कुल ठीक है। तीनों में मेरे को स्पेस चाहिए जो कि यहाँ पे आपका इक्वल स्पेस होगा, तो उसके लिए हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं जस्टिफाई कंटेंट, और यहाँ पे क्लास चलती है जो कि चलती है स्पेस बिटवीन, ये तीनों में बराबर स्पेस डाल देगी कुछ इस तरह। डॉट आया हुआ है, आप यहाँ पे देखो ये डॉट्स लग, लग, लगे हुए हैं, ये जब आप अनऑर्डर्ड लिस्ट बनाते हो तो यहाँ पे डॉट्स लगते हैं, तो ये लिस्ट की स्टाइलिंग होती है जिसको आप हटा सकते हो, तो लिस्ट स्टाइल टाइप आप यहाँ पे कर सकते हो नन, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखोगे वो डॉट्स यहाँ पे हट जाएंगे। पैडिंग इसमें करते हैं यहाँ पे ज़ीरो, और एक मैक्सिमम विड्थ यहाँ पे ले, ले, ले लेते हैं जो कि ले लेते हैं सपोज 400 एंड पिक्सल्स, नाइस। अब मेरे को यहाँ पे जो आपका यूज़र है उसके अंदर जो आपका यूएल है उसका जो एल आई है, ठीक है, उसकी जो अनऑर्डर्ड लिस्ट का जो आपका एल आई है उसको मेरे को सेंटर अलाइन करना है। तो सबसे पहले डिस्प्ले फ्लेक्स मेरे को यहाँ पे डालना पड़ेगा, उसके बाद अलाइन आइटम सेंटर ले लेते हैं, एक राइट से हल्का सा मार्जिन ले लेते हैं जो कि मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे टेन पिक्सल्स। फिर इसको मेरे को बोल्ड करना है, ठीक है, मतलब इसका थोड़ा सा फ़ॉन्ट साइज बढ़ाते हैं, बोल्ड तो ये हुआ हुआ है, ठीक है, इसका बस मेरे को हल्का सा फ़ॉन्ट साइज बढ़ाना है। तो यूज़र के अंदर जो आपका एल आई है, जो यूज़र के अंदर जो आपका यूएल है उसके अंदर जो एल आई है उसके अंदर जो स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, उसको सीधा हैंडल करते हैं। उसका मैं यहाँ पे जो फ़ॉन्ट साइज़ है उसको थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ। बाय डिफॉल्ट जो फ़ॉन्ट साइज़ होता है वो ट्वेल्व पिक्सल होता है, एक पी टैग का मैं यहाँ पे इसको फोर्टीन पिक्सल कर रहा हूँ, और जो मार्जिन लेफ्ट है उसको कर रहा हूँ मैं यहाँ पे टेन पिक्सल, क्योंकि ये यहाँ पे इससे बिल्कुल चिपका हुआ है, तो हल्का सा यहाँ पे स्पेस आएगा, बिल्कुल नाइस। इसके बाद हमें को यहाँ पे फ़ॉन्ट चाहिए, ठीक है, ये जो यहाँ पे फ़ॉन्ट है तो बहुत ही <laughs> ये डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट है बेसिकली, तो ये वर्क तो ये अच्छा नहीं लग रहा लिखा हुआ यहाँ पे। तो एक वेबसाइट है fonts dot Google dot com है, बहुत अच्छी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको दुनिया भर के फ़ॉन्ट्स मिल जाएंगे। तो जितने भी फ़ॉन्ट्स हैं वो आप सभी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पे ये वाला फ़ॉन्ट यू, यूज़ कर रहा हूँ। आप यहाँ पे अगर नीचे आके देखोगे काफ़ी सारे फ़ॉन्ट्स हैं, आप यहाँ पे फ़ॉन्ट्स को सर्च भी कर सकते हो अगर आपके पास कोई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है। मैं यहाँ पे पॉपिंस का यू, यूज़ कर रहा हूँ। पॉपिंस में अगर आप यहाँ पे नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे सर्च करना है सेलेक्ट रेगुलर 400, ठीक है, या फोर, फोर हंड्रेड जो होता है वो नॉर्मल हो, हो, होता है, और यहाँ पे एट द रेट इम्पोर्ट पे क्लिक करके आपको यहाँ पे इसको यहाँ से कॉपी कर लेना है। स्टाइल में सबसे ऊपर आ, आ, आना है और यहाँ पे जो आपका स्टार है इसके ऊपर ला के यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है, ठीक है। स्टाइल टैग हटा देना है क्योंकि हम बाय डिफ़ॉल्ट स्टाइल के ही अंदर हैं, तो स्टाइल्स की हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपको यहाँ पे वापस आना है, उसकी जो यहाँ पे फ़ॉन्ट फैमिली है, ठीक है, ऊपर वाली पॉपिंस वाली, आपको यहाँ से इसको कॉपी करना है।
एक सेकेंड फैमिली पॉपिन से और फ़ॉन्ट वेट, ठीक है। और ये जो आपका फ़ॉन्ट वेट है इसको आपको यहाँ पे चिपका देना है बॉडी के अंदर, ठीक है। बॉडी के अंदर मैंने यहाँ पे जो पॉपिंस फ़ॉन्ट है उसको यहाँ पे चिपका दिया। वापस आते हैं और यहाँ पे आके आपको इसको रिफ्रेश करना है। तो आप यहाँ पे देखोगे यह फ़ॉन्ट जो है वो हमारा यहाँ पे आके अप्लाई हो चुका है। अब अब यहाँ पे ये तो डिफ़ॉल्ट वाला सर्च कर रहा है, मैं यहाँ पे इससे भी सर्च कर लेता हूँ। तो भवानी सिंह इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। भवानी सिंह का जो यहाँ पे यूज़र नेम है और यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट किया, ठीक है। और यहाँ पे एंटर मारा तो आप यहाँ पे देखो भवानी सिंह यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। कोई और यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं, सपोज नवीन को यहाँ से मैं कॉपी कर रहा हूँ एंड यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट किया, वेरी नाइस। और नीचे चलते हैं, रक्षित अग्रवाल कॉपी किया, यूज़र नेम कॉपी किया, यहाँ पे लाके पेस्ट किया, तो आप यहाँ पे देखो बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। नीचे बस मेरे को यहाँ पे रेपोज को डिस्प्ले करवाना है, तो उसके लिए वापस चलते हैं। वापस आ गए यहाँ पे और ऐप डॉट जे एस में चलते हैं। और ऐप डॉट जे एस में आने के बाद अब मेरे को यहाँ पे इसके जस्ट ठीक है, इसके जस्ट नीचे मेरे को यहाँ पे एक फंक्शन को कॉल कर देना जो कि वो होगा यहाँ पे गेट रेपोज। दो चीज़ें मेरे को यहाँ पे पास करनी पड़ेंगी, एक होगा यहाँ पे A P I U R L और दूसरा होगा यहाँ पे आपका यूज़र नेम, ठीक है। और यहाँ पे फंक्शन बना बना लेते हैं जो कि है यहाँ पे गेट रेपोज, ठीक है। और ये जो ये ये सब जो है इसको यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि ये सब मेरे को यहाँ पे चाहिए होगा, तो इसको को पहले ही कॉपी कर लेता हूँ। ए पी I U R L पीछे से आएगा, यूज़र नेम पीछे से आएगा, ठीक है। एंड नाइस, और यहाँ पे ले लेते हैं असिंक, ठीक है। असिंक मैंने यहाँ पे ले, ले, ले लिया। आप अगर यहाँ पे देखो तो मैंने यहाँ पे रेपोज के नाम से एक ये बनाया था, डिव बनाया था, इसको यहाँ पे मेरे को फेच करना पड़ेगा। तो कॉन्स्ट और रेपोज इक्वल्स टू, और यहाँ पे ले लेते हैं डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर और हैश लगा के और जो रेपोज हैं उनको यहाँ पे फेच कर लेते हैं, क्योंकि अब जो मेरे को सारा डेटा डालना है वो मेरे को एक्चुअल में इसके अंदर ही डालना है, ठीक है। और ये आप अगर देखोगे रेपोज जो होगा आपका, इसको अगर मैं आपको यहाँ पे चला के दिखाऊँ, इसको वो करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, तो आप यहाँ पे देखो ये आपकी रेपोज वाली कॉल है, नीचे वाली कुणाल त्यागी नाइन, नहीं दोनों कॉल्स वही कहीं है। आपको यहाँ पे काम करना पड़ेगा रेपोज के लिए ना, आपको यहाँ पे स्लैश लगा के रेपोज डालना पड़ेगा। इस A P I U R L पे इस वाले यूज़र नेम की जितनी भी रेपोज हैं उन सबको मेरे को यहाँ पे फेच करना है, तो आपको यहाँ पे स्लैश कर, करके यहाँ पे रेपोज लिखना पड़ेगा। अब मैं अगर आपको यहाँ पे चला के दिखाऊँ तो ये आपकी वो रेपोज वाली कॉल है। इसके प्रीव्यू में अगर चलते हैं यहाँ पे तो आप यहाँ पे देखो ये एक एरे ऑफ ऑब्जेक्ट आया है, ये यहाँ पर आपका एक एरे ऑफ ऑब्जेक्ट है और ये मेरे पास यहाँ पे जितनी भी मेरी रेपोज हैं वो सब यहाँ पर आ चुकी हैं, ठीक है। आप अगर नीचे देखोगे तो जितनी भी रेपोज हैं वो सब यहाँ पर आ चुकी हैं। ये मेरी JavaScript की playlist है, ठीक है। और आप यहाँ पे देखोगे सब यहाँ पर आ चुका है, नाइस।
ठीक है, तो आपको यहाँ पे काम करना है, आ, ये जो यहाँ पे एरे ऑफ ऑब्जेक्ट है इसको सबसे पहले तो आपको यहाँ पे लूप करना पड़ेगा, उसके बाद आप यहाँ पे इसको डिस्प्ले करवा सकते हो। तो फॉर ईच के साथ, फॉर ईच के साथ हम यहाँ पे इसको लूप कर सकते हैं। और यहाँ पे एक एक रैपो मैंने यहाँ पे निकाल ली, एरो फंक्शन लगाया और यहाँ पे पैरेंथेसिस लगाए। ठीक है, अब इसको डिस्प्ले कैसे करना है, अब मेरे को यहाँ पे एक पी टैग या फिर एक कोई भी एक टैग के साथ आप यहाँ पे इसको डिस्प्ले कर सकते हो। सबसे पहले तो मेरे को इसको रेपोज के अंदर यहाँ पे डिस्प्ले करवाना पड़ेगा। तो रेपोज डॉट इनर और टेक्स्ट ले लेते हैं इज इक्वल्स टू रेपो। ठीक है, अभी मैं आपको सिर्फ यहाँ पे इतना लिख के दिखा रहा हूँ कि जब जब मैं यहाँ पे इसको रेपो टेक्स्ट करवा तो एक्चुअल में क्या दिखता है। रेपो नहीं आएगा, रेपो तो ऑब्जेक्ट है, रेपो का शायद नेम आएगा, मेरे को यहाँ पे एक बार चेक करना पड़ेगा। आ, हाँ, रेपो का नेम आएगा क्योंकि जो नेम है वो रेपो के नेम के अंदर है। तो रेपो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है, उसके अंदर एक नेम है, उसके अंदर ये आपको तो चला के अगर आपको यहाँ पे दिखाऊँ, कहाँ गया ये रहा। <laughs> तो इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे देखो वेब ब्राउज़र आया है, सिर्फ एक ही रेपो आई है, ये ऐसे वर्क नहीं करेगा। यहाँ पर आपको इसको प्लस इज इक्वल्स टू लगाना पड़ेगा, बार बार कंकैट करना है। ठीक है, तो अब चला के दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देखो ये सब आपके पास यहाँ पर आ चुका है, जितनी भी रेपोज हैं वो सब यहाँ पर आ चुकी हैं। लेकिन ये मैंने यहाँ पर सिर्फ टेक्स्ट को कंकैट किया है। आप एक काम यहाँ पे और भी कर सकते हो, टेक्स्ट के साथ नहीं, स्पेस शायद वर्क नहीं करेगा इसमें क्योंकि वो एक HTML टैग के अंदर जाएगा। आपको यहाँ पे काम करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे HTML एलिमेंट को क्रिएट करना पड़ेगा, उसके अंदर आपको यहाँ पे ये सब डालना पड़ेगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे HTML एलिमेंट को क्रिएट कैसे करते हैं, यहाँ पर हम सिंपल पी टैग लिखते हैं, लेकिन ये एक HTML फाइल नहीं है, JavaScript फाइल है। JavaScript फाइल के अंदर आप ऐसे पी टैग नहीं लिख सकते, आपको या तो ऐसे लिखना पड़ेगा। ठीक है, हम ऐसे भी लिख सकते हैं। आपको यहाँ पे क्या काम करना है, आपको यहाँ पे सिंपल लिखना है repos dot inner H T M L और प्लस इक्वल्स टू, और ये किया, नाइस, पी टैग डाला। ठीक है, पी से अच्छा एंकर टैग ले लेते हैं क्योंकि वो सेम लाइन में आएगा, वरना वो पी टैग आपका नेक्स्ट लाइन में ब्रेक होता रह रहता है। और यहाँ पे आपने ये डाला और यहाँ पे लिख दिया सिंपल रेपो डॉट नेम। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे ये भी लिखोगे तो इससे भी शायद वर्क कर जाना चाहिए। हाँ, इससे भी वर्क किया, लेकिन बीच में स्पेस का इशू आया है फिर से। एक यहाँ पे एक टैग ले लेते हैं जो कि आपका चलता है N B S P, N B S P and semicolon. Nice. तो <laughs> नहीं, एन बी एस पी इसने एज इट इज उठा लिया। <laughs> चलते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, एक एलिमेंट मैं यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ। आप यहाँ पे एलिमेंट्स को क्रिएट भी कर सकते हो। डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट मैंने यहाँ पर किया और यहाँ पर मैंने एक एंकर टैग को क्रिएट किया। ठीक है, एंकर टैग को क्रिएट करने के लिए कौन सा एलिमेंट है पैरेंथेसिस के अंदर वर्क नहीं करेगा, आपको यहाँ पे कर्ली ब्रेस लगाना पड़ेगा। ठीक है, कर्ली ब्रेस के अंदर आप एच टी एम, जो कर्ली ब्रेस के अंदर आप JavaScript लिख सकते हो, पैरेंथेसिस के अंदर सिर्फ HTML लिखी जाती है। तो यहाँ पे कौन सा element is equals to document dot create element मैंने यहाँ पे किया। ठीक है, एलिमेंट डॉट क्लास लिस्ट एक क्लास मेरे को यहाँ पे डालनी है डॉट एड और रेपो मैंने यहाँ पे इस पर क्लास डाल दी, ठीक है। अब element dot H R E F अगर आप यहाँ पे इस पर क्लिक करते हो ना, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, अगर यहाँ पे आप इस पर क्लिक करते हो एयरलाइन मैनेजमेंट सिस्टम पे तो ये आपको लेके जाएगा एक्चुअल गिटहब प्रोफ़ाइल जो होगी उस पर ये आपको एक्चुअल गिटहब प्रोफ़ाइल पे लेके जाएगा, ठीक है। किसी भी यूज़ यूज़र का आप यहाँ पे सर्च करोगे, सपोज़ आपको स्प्रिंग बूट के प्रोजेक्ट्स देखने हैं, तो मैंने यहाँ पे इस पर क्लिक किया, या आपके स्प्रिंग बूट के जो प्रोजेक्ट्स हैं उन पे ये आपको लेके जाएगा। तो ये कैसे हो रहा है, आप एच आर ई एफ डाला हुआ है और एच आर ई एफ में item dot H T M L underscore U R L हमारे पास एक की है वहाँ पे, वो हमने यहाँ पे डाला हुआ है, ठीक है। इसके बाद डॉट इनर टेक्स्ट ले लेते हैं। आपके एंकर टैग पे क्या टेक्स्ट टेक्स्ट होना चाहिए, तो वो आ जाएगा आपका आइटम डॉट नेम आ, आ जाएगा एंड इसको फिर आपको एलिमेंट डॉट टारगेट, ये आपने देखा होगा जो एंकर टैग होता है उसके अंदर हमारे पास टारगेट हो, होते हैं कि आपको इसको कहाँ पे खोलना है, ब्लैंक में खोलना है या सेल्फ में खोलना है। मैं यहाँ पे इसको खोल रहा हूँ ब्लैंक में एंड फिर आपको इसको अपेंड करना है, तो रेपोज डॉट अपेंड चाइल्ड और यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ एलिमेंट कि मैंने यहाँ पे अंदर अपेंड कर दिया। वापस आते हैं, अगर आपको मैं यहाँ पे इसको चला के दिखाऊँ यहाँ पे, ठीक है, ये अपने वाला है, यहाँ पे अगर मैं आपको इसको चला के दिखाऊँ तो अरे ब्रो ये वर्क नहीं किया, क्या हुआ? ओ इसने शायद एरर दिया होगा, इसको शायद यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पर आइटम नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा रेपो और सेम चीज़ यहाँ पर आएगी आइटम की जगह रेपो। अब चला के देखते हैं, अब चलना चाहिए, या चल गया। तो ये तो मस्त है, इसमें बस CSS को अपडेट करना है। यहाँ पर हमने ये डाला हुआ है, जो आईडी है हमने यहाँ पे रेपोज दी हुई है, और, और जो यहाँ पे ये रेपो हमने यहाँ पे दिया हुआ है जो कि क्लास नेम है, तो इस एंकर टैग पे जो यहाँ पे क्लास नेम है वो यहाँ पे रेपो है, तो सीधा इसको एक्सेस करते हैं। तो यहाँ पे डॉट लगा के डॉट रेपो डायरेक्टली यहाँ पे इसको एक्सेस कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले तो मेरे को इसको जो कलर है उसको चेंज करना है, तो कलर चेंज चेंज करने के लिए कलर और ट्रिपल एफ यहाँ पे डालना है। ट्रिपल एफ वाइट कलर होता है। एक यहाँ पे वाइट कलर के बाद यहाँ पे अंडरलाइन आ रही है, ये एंकर टैग में बाय डिफॉल्ट आती है, इसको हम चेंज कर, कर सकते हैं टेक्स्ट डेकोरेशन नन करके। टेक्स्ट डेकोरेशन अगर आप यहाँ पे नन कर दोगे तो ये जो अंडरलाइन है ये यहाँ से निकल जाएगी। इसके बाद अब मेरे को यहाँ पे इसको एक टैग की शक्ल दे देनी है, तो उसके लिए एक बैकग्राउंड कलर यहाँ पे ले लेते हैं, जो हमने ऊपर भी शायद लिया था two eight two eight seven two. तो रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे एक बैकग्राउंड कलर आ, आ जाएगा। इसका बॉर्डर रेडियस ले लेते हैं, बॉर्डर रेडियस सपोज फाइव पिक्सल, ताकि जो बॉर्डर्स हैं वो बॉर्डर से घूम जाए। इसके बाद थोड़ा सा इसका जो फॉन्ट साइज़ है वो कम करते हैं, by default ten pixel, by default twelve pixel होता है, इसको कर रहे हैं यहाँ पे टेन पिक्सल। थोड़ी सी पैडिंग दे देते हैं ताकि हल्का फुल्का स्पेस आ जाए। टॉप बॉटम से फाइव पिक्सल्स और लेफ्ट और राइट से टेन पिक्सल्स। थोड़ा सा मार्जिन एक दूसरे से चाहिए तो टॉप से ज़ीरो, राइट से सिक्स पिक्सल्स, बॉटम से सिक्स पिक्सल्स, लेफ्ट से ज़ीरो। तो चला के दिखाते हैं। और ये बिल्कुल यहाँ पे मस्त है, बस थोड़ा सा मेरे को यहाँ पे डिस्प्ले करना है इसको इनलाइन ब्लॉक, ताकि ये थोड़ा सा अपने आप अरेंज हो जाए कुछ इस तरह। तो ये तो बिल्कुल ठीक है, किसी को सर्च कर लेते हैं। यहाँ पे सपोज़ नीचे चलते हैं, वैभव का जो यूज़र नेम है उसके मैं उससे मैं यहाँ पे सर्च सर्च कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पे देखो दो दो यहाँ पे रेपोज हैं, दोनों रेपोज यहाँ पे आ चुकी है। कोई और रेपो यहाँ पे ले लेते हैं, सपोज जय हिंद यहाँ पे यूज़र नेम है, उनको मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ, तो ऋषभ रे, और ये सब यहाँ पर आ चुका है। तो बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। तो यहाँ पर हमारा ये वाला Project बन के बिल्कुल तैयार है, जिसको हमने बनाया with the help of H T M L, C S S and JavaScript. इसी तरह के जो बाकी Projects हैं उनको भी आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर आपको सर्च करना है JavaScript, और JavaScript के जितने भी Projects होंगे वो सब यहाँ पर निकल के आ, आ जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे देखो JavaScript की जो प्ले, playlist है वो यहाँ पे निकल के आई है, और बाकी जो JavaScript के Projects हैं विद एडवांस JavaScript tutorials वो सब यहाँ पर आ चुके हैं। So thank you so much for watching this video, have a good day.